नवरात्र के दौरान व्रत धारण कर पूरी श्रद्धा से माँ दुर्गा की पूजा अर्चना करने से वह अपने भक्तों पर प्रसन्न होती हैं, जिससे सुख, समृद्धि, धन, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। घरों में अखंड ज्योति जलाने के साथ इन नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा त्रिपाठी स्वागत करती हूँ आप सबका यूट्यूब चैनल Swad Sehat Aur Bagwani में। अब जानिए चैत्र नवरात्रि कब से शुरू हो रहा है 2024 में। चैत्र नवरात्रि चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर नवमी तिथि तक है। नवरात्रि का पर्व देश भर में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। navratri में नौ दिनों तक आदिशक्ति माँ दुर्गा के अलग-अलग रूपों की उपासना की जाती है। साल में दो बार नवरात्रि का पर्व मनाया जाता है, एक शारदीय नवरात्रि और एक चैत्र नवरात्रि। अब चैत्र नवरात्रि का पर्व मनाया जाएगा। पंचांग के अनुसार चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि, जो कि इस बार 8 अप्रैल को देर रात ग्यारह बजकर पचास मिनट पर लगेगी और अगले दिन यानी 9 अप्रैल को रात के समय आठ बजकर तीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। ऐसे में चैत्र नवरात्रि का पहला व्रत 9 अप्रैल को रखा जाएगा। 9 अप्रैल को घट स्थापना का मुहूर्त सुबह छह बजकर तीन मिनट से लेकर दस बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। इस बार चैत्र नवरात्रि के पहले दिन सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत योग का संयोग बन रहा है। ऐसे में इस योग के दौरान की गई पूजा व्यक्ति को सुख और समृद्धि दिलाती है। अब जानें चैत्र नवरात्रि की तिथियां। चैत्र नवरात्रि 2024 का पहला दिन 9 अप्रैल होगा और इस दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाएगी। नवरात्रि के दूसरे दिन यानी 10 अप्रैल को माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाएगी। चैत्र नवरात्रि का तृतीया तिथि यानी 11 अप्रैल 2024 को होगा और माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाएगी। चैत्र नवरात्रि चतुर्थी तिथि व्रत 12 अप्रैल 2024 को माँ कुष्मांडा की पूजा की जाएगी। चैत्र नवरात्रि पंचमी तिथि व्रत 13 अप्रैल 2024 को माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। चैत्र नवरात्रि षष्ठी तिथि व्रत 14 अप्रैल 2024 को माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है। चैत्र नवरात्रि सप्तमी तिथि व्रत 15 अप्रैल 2024 को माँ महाकाली की पूजा की जाएगी। चैत्र नवरात्रि अष्टमी तिथि व्रत 16 अप्रैल 2024 को माँ महागौरी की पूजा की जाएगी। चैत्र नवरात्रि नवमी तिथि व्रत 17 अप्रैल 2024 को माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाएगी और नवमी पूजन की जाएगी। अब जानें चैत्र नवरात्रि के घट स्थापना का शुभ मुहूर्त।
9 अप्रैल को घट स्थापना का समय प्रातःकाल छः बजकर दो मिनट से लेकर दस बजकर सोलह मिनट तक है। इस समय में घट स्थापना कर सकते हैं। इसके अलावा ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट के मध्य अभिजीत मुहूर्त में भी घट स्थापना कर सकते हैं। अब जानें कलश स्थापना कैसे करें। सबसे पहले प्रतिपदा तिथि पर सुबह जल्दी स्नान करके पूजा का संकल्प लें। पूजा स्थान को साफ करके सजावट करें और चौकी रखें। कलश में जल भर कर रखें। इसके बाद कलश को कलावा से लपेट दें। फिर कलश के ऊपर आम व अशोक के पत्ते रखें। इसके बाद नारियल को लाल कपड़े में लपेटकर कलश के ऊपर रख दें। इसके बाद धूप दीप जलाकर माँ दुर्गा की आराधना करें। शास्त्रों में माँ दुर्गा की पूजा उपासना की बताई गई विधि से पूजा प्रारंभ करें।